Hey guys, welcome back to my new channel Cut करो Hey guys, welcome back to my new vlog आज इस vlog में आपको दिख रहा है, मैं हलमेट लेके बैठा हूँ, पता चली गया होगा जो लास्ट व्लोग में छोड़ा था, व्लोग नमबर 9 इंस्टलेशन ओफ दिस हिफिन हलमेट माउंट वाज करते हैं तो मैंने जुगाड करके रख दिया है, तो ये पोर्शन आपने देखा था और ये जे माउंट जो आपका था और ये मोबाइल होल्डर भी था तो ये सब कुछ, ये बेसिकली एक हाली ये जे माउंट यहाँ पर अटाच करना था ये स्क्रू दिया हुआ था, ये स्क्रू से इसको अटाच करना था, इसको अटाच करना था, ये मेरी गलती थी, ये अच्छले रिमूवेबल है तो ये नीचे क्लिप है, नीचे क्लिप को पुछ करके अगर आप उपर करोगे, तो ये अलग हो जाता है तो अगर बाइचांस अगर ये आपका तूप जाए, जे माउंट, तो ये आप इसको काम में ले सकते हो ये आपका जे माउंट है, ये यहाँ पर अभी गुज जाएगा या, सो अब हम इंस्टालेशन में बढ़ते है ये मेरा LS2 का हेलमेट है, बहुत पुराना हेलमेट है इसके अंदर आपका ये प्रोटेक्शन कवर आता है, ये शायद एर, विंड के लिए होता होगा सो इसको हम निकाल लेते पहले ये तीनों चीज निकाल लिया मैंने है अब इसको डिरेक्ली इसपे लगा देंगे और ये जो बेल्ट्स दिया है ना ये बेल्ट को हम ऐसे करके यहां पे लेंगे, ऐसे करके यहां लेंगे, ठीक है आपको ये दिख रहा है अब इसको उल्टा कर देते हैं उल्टा करने के बाद इसके नीचे जो दो बेल्ट्स है अलग एक बेल्ट को क्लिप के अंदर से फसाएंगे, एक मिनटा मैं थोड़ा messed up हो गया हूँ तो यह clip को यहाँ पर खोलना है यह वाला clip और इसके अंदर घुसा देना नीचे से अब टेंशन मत लो मैं एक बार होने के बाद भी close up भी video ले लूँगा क्योंकि यहाँ पर मैं बैठे बैठे करना चाहता हूँ सब्सक्राइब मुझे दिखे कि मैं exactly कैसे क्या कर रहा हूँ तो गाइस मैंने जैसे दैसे यह लगा दिया है इसाख यह बताता हूँ मैंने कैसे लगाया है यह आपको setup दिख रहा है यह जो belts नीचे थे वो नीचे से गुसा के इसके clip के अंदर डाल दिया मैंने यह clips के अंदर डाल दिया यह दोनों नीचे वाले belts और उपर से तो नॉमली हाली मैंने नीचे डाल दिया है तो यह इस तरह से कुछ दिख रहा है मेरा setup अभी मैं इस पर phone लगा के दिखा देता हूँ कि exactly यह phone के साथ भी अभी कैसा दिख रहा है यह मेरा phone और यह मैं जरा डाल देता हूँ इसके अंदर सो यह phone के साथ कुछ ऐसा दिखने वाला है isn't it looking amazing मस दिख रहा है न अब इसको निकाल लेते एक बार अब audio के लिए हाँ यह जो चीज मैंने निकाला था यह इसको आपस से डाल देता हूँ मैं यह आराम से लग जाएगा इसके उपर और पता भी नहीं चलेगा कि मैंने सिस्टम लगाया हूँ अलफा वास का यह मॉडल नंबर है BTS 3 सो इस पर मैं अभी इसका जो audio है मैं इस से लेने वाला हूँ आपको इसको इन फ्यूचर कभी चेहिए रहेगा इसका भी इंस्टालेशन में डाल दूंगा यह बहुत इसी होता है तो यह एक्जाक्ली मैंना है दिख कैसा रहा है और audio भी टेस्ट कर लेते हैं आपन ओके यह आपको दिख रहा है यह इस तरह से कुछ होने वाला है मेरा vlogging setup और नीचे जाके में motor vlogging जब ही करूंगा तब आपको अच्छे से बता चलेगा इसके angle को भी मैं इसको कर सता हूं set इसके tight and loose करके और आपको यह भ कुछ फरक नहीं पड़ रहा मतलब it's all clear मुझे पूरा का पूरा सब कुछ दिख रहा है यह अब मैं exactly आपको कैसा दिख रहा है कैसा नहीं दिख रहा है यह नीचे जाके ही पता चलेगा जब मैं अपने bike को चलाओंगा सो अब directly एक ही बार में नीचे जाके ही मिलते हैं आप कर दो कर दो कर दो कि एक मैंने होल्ट लिया था मैंने जस्ट अंगल चेक किया अंगल बराबर नहीं था तो अंगल को सेट किया गया है फिलहाल अब सेट करके भी आगे बढ़ यहां अब मुझे लगता है बरा-भर आपको अंगल तो हम दुबारा निकल रहे हैं यह वाइड अंगल में शूट कर रहा हूं क्योंकि वाइड अंगल में मेरे सब से बैस अब मुझे थोड़ाब्र स्क्रीन मैं दिख रहा है थोड़ा सा उपर लिया है मैंने विजिबिलीटी अभी पूरा है मुझे मेरे बाइक का हाँ मुझे मेरा मीटर नहीं दिख रहा है यह एक है बट अधर वाइज यह अल गुड यह थोड़ा सा स्पीड लेकर देख रहा हूं कि ऑडियो क्लारेटी आनौल कैसे आ रहा है और स्टेबिलीटी कैसे है जस्ट चेक तो गाइस आज का दिन यहीं पर खतम करते हैं आपको यह वीडियो बहुत इंपरमेटिव लगा होगा मेरा यह इंस्टलेशन प्रसेस और मेने दोनों ही आपको दिखा दिया कि यह नाइट व्यू और डेलाइट में कैसा द अब मैं मॉबायल में पैन के आपको इंसमें ना यह है लॉमेट में यह पैन के दिखा देता है मैं लुट के साथ इसको पैन Gewीज आखि कैसा धिख़ेए 가장 वें हैं कि थी आपको दिखा खार करके ग्जाक्र कर इसमें इसमें निप्स्टाल करके पूरा एक्षाटीज भी मैंने हल्मेडिंग स्वाल के बोलो?